आज हम जानेंगे Urimax 0.4 कैप्सूल एमआर के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये कौन सी समस्या होने पर इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है, इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसका डोज किस तरीके से लिया जाता है। तो पूरी और सही जानकारी आपको इस कैप्सूल के बारे में मिलने वाली है। उससे पहले हम आपको बता दें कि हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई भी प्रचार या प्रसार नहीं कर रहे हैं, ना ही किसी कंपनी या ब्रांड से इसकी जानकारी देने के लिए हमने प्रमोशन चार्ज या कोई पैसा लिया है। हम फ्री ऑफ कॉस्ट में पूरी और सही जानकारी दवाइयों के बारे में आपके लिए हम लेकर आते रहते हैं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं इस कैप्सूल में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर टेम्सु टेम्सुलोसिन 400 mg होता है। इसे बनाया जाता है cipla लिमिटेड द्वारा, जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छा ब्रांड है। cipla कंपनी की जितनी भी दवाइयाँ होती हैं, हंड्रेड में से 99% उनका असर मिलता है। वो दवाइयाँ जो काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। अब जान लेते हैं कि कौन सी समस्या होने पर इसको यूज़ किया जाता है और इसके क्या फ़ायदे होते हैं। तो जब आपका प्रोस्टेट ग्लैंड बड़ा हो जाता है तो इससे पेशाब की समस्याएं हो सकती हैं। ऐसे में पेशाब करने में समस्याएं और बार-बार तुरंत पेशाब जाना पड़ सकता है। इससे पेशाब का प्रवाह धीमा हो जाता है। ये जो टैबलेट है, तो आप अगर बार-बार जल्दी-जल्दी पेशाब जा रहे हैं तो उसको ये धीमा कर देता है और जो रुकावट होती है यूरिन में उसको भी ये थोड़ा तेज़ कर देता है। खुल के पेशाब आता है लेकिन सही समय से आता है। अगर इसका इलाज नहीं किया जाता है, मान लो कोई प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो आपका मूत्र प्रवाह अवरुद्ध होने का खतरा, यानी कि अगर आप इसका इलाज नहीं करते हैं तो मूत्र मार्ग को ब्लॉक होने का खतरा रहता है, आपका पेशाब बंद हो सकता है, ब्लॉक हो सकता है। ऐसे में Urimax 0.4 कैप्सूल एमआर ब्लैडर और प्रोस्टेट की मांसपेशियों को रिलैक्स करके काम करता है, इसलिए यह लक्षणों में तेज़ी से राहत दे सकता है और आपके लिए पेशाब करना आसान बना सकता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को डॉक्टर के बताए अनुसार ही लें और जब तक लेते रहें जब तक डॉक्टर मना ना करें। बात करें इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में, जो कि इसके लेने के बाद किसी किसी को हो सकते हैं, जो कि जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो इसको लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, वीर्य स्खलन से जुड़ी समस्या हो सकती है, सर दर्द होने लगता है, मिचली आ सकती है, उल्टी जैसा लगने लगता है, या संक्रमण आपका कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन बॉडी में हो जाए, या खुजली होने लगे शरीर में, या अचानक खड़े होने पर ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे। ऐसी कोई भी समस्या इस कैप्सूल को लेने के बाद होती है तो आप अपने तुरंत डॉक्टर को बताएं, जिसने आपको ये कैप्सूल दिया उनको बताएं कि जी हमको ये ये परेशानी इसको लेने के बाद हो रही है, और आप भी समझ जाए कि ये कैप्सूल आपको सूट नहीं कर रहा है। बात करें डोज़ की, तो डोज़ सेम वैसे ही लेने हैं जैसे आपके डॉक्टर बताएं। अपने मन से कभी भी इसका डोज़ ना डबल लें, ना बहुत ज़्यादा लें, ना कम लें, ना ज़्यादा लें। अगर आप इसका डोज़ गलत ले लेंगे या ज़्यादा ले लेंगे तो आपको ये कैप्सूल फ़ायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की पूरी और सही जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी के लिए लेकर आते रहते हैं। आप भी चाहते हैं दवाइयों से जुड़ी ऐसी ही अच्छी और पूरी सही जानकारी पाना, तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ। Thank you so much.